हलो स्टुडेंट्स हम लोग एक साइज 1.3 पे हैं और कोस्टर नमबर है वन क्या रहा है एक्स्प्रेस इच आप दा फॉलॉइंग इंटिजर्स आज प्रोडॉक्ट आफ इस प्राइम फैक्टर सली देखते हैं फॉर्स्ट नमच 420 है तो फैक्टर टी से भी निकाल सकता और 5 से ले जाओगे 7 आजाएगा तो हम 420 इक्वाल टुमें 2 इन्टू 2 इन्टू 3 इन्टू 5 इन्टू 7 यानि कि हम लोग ऐसे लिए सकते हैं 2 का पावर 2 इन्टू 3 इन्टू 5 इन्टू 7 हमने इसका प्राइम फैक्टरिजेशन कर दिया समझ गए चलिए अगर देखते हैं से 468 इसे लिए 2 से सुरू करते हैं 2 से ले जाएंगे 234 बार में यहां पर फिर तू से ले जाएंगे वन और फिर आपका क्या जाएगा यहां पर 1 7 117 अब 3 से जाएगा तो 3 से ले जाएंगे 3 3 जा 9 और आपका 3 9 जा 27 फिर आप 3 से ले जाएंगे इतना बार में जाएगा 13 बार में चला जाएगा तो यहां से हम लोग 468 इको डूली सकते हैं 2 into 2 into 3 into 3 into 13 यहीं हो जाएगा 2 का power 2 into 3 का power 2 into में 13 चलते हैं आप next question पर चलिए अगला है आपका third number 945 945 कितना से सुरू करेंगे हम लोग 3 से चला जाएगा हाँ 3 से चला जाएगा 2 से तो नहीं जाएगा 3 से ले जाएंगे 105 फिर 3 से जाएगा 3 3 जा 9 और 35 जा 15 अब 5 से जाएगा 7 तो 1045 इकॉल टू 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू में 5 इंटू 7 यानि कि हो जाएगा यहां से 3 का power 3 इंटू में 5 इंटू में 7 चलिए अगला इसका 4 नमबर देखते हैं क्या दिया है 7325 ठीक है चलिए देखते हैं तो कितना से ले जाएगे तो यह आप तू से भी नहीं जाएगा 3 से भी नहीं जाएगा 5 से जा सकते हैं 5 से ले जाते हैं 5 1 जा 5 यह पर 2 बचेगा 5 4 जा 23 बचेगा 5 6 जा 30 और 5 5 जा 25 ठीक है अब फिर 5 से जाएगा तो यहां हो जाएगा 5 2 जा 10 5 9 जा 45 और 5 3 जा 15 293 अब यह किसी से जाएगा अब नहीं जाएगा तो 7 3 2 5 इक्वाल टू में हम दों ली सकते हैं 5 इन्टू 5 इन्टू 293 ठीक है यानि कि 5 का पावर 2 और इन्टू में 293 ऐसे हम लोग इसे लिख सकते हैं तो यह आपका प्राइम फेक्टर हमें करके दिखा दिया है चलते हैं नेक्स कोशन पे चलिए अगला कोशन नमबर 2 द जाएगा आपका 10285 ठीक है अब टू से तो नहीं जाएगा फाइफ से चला जाएगा तो फाइफ से ले जाएगा तो कितना जाएगा आपका 2057 अब यह आपका फाइफ से तो नहीं जाएगा 7 से भी नहीं जाएगा मैं प्राइम नमबर से ले नहीं है जी 7 से भी नहीं जाएगा आपका 11 से चला जाएगा तो आप 11 से ले जाओ 187 बार में आ जाएगा फिर अब 11 से चला जाएगा क्या फिर से 11 से जा रहा है कितना बार में तो 17 बार में हम लोग 2 0 5 7 0 equal to बली सकते हैं 2 into 5 into 11 का power 2 कर देते हैं और into में आपका 17 चलिए अब इसका second number देखते हैं दिया है 585 double 0 चलिए इसको करते हैं तो आजाएगा 29250 अब फिर फिर से दुबारा से चला जाएगा चलते हैं और देखते हैं जाएगा 14625 अब यह 2 से नहीं जा सकता है 3 से जाएगा तो 3 से टीवाइट करते हैं कितना बार में जाएगा 4875 अब फिर एक्षी एक बड़र से जा सकता है 3 से 1, 6, 2, 5 3 से जाएगा नहीं, अब 3 से नहीं जा रहा है, तो अब चलिए 5 से ले चलते हैं, 5 से तो जाएगा ہी 5 से ले जाएगगे, तो 3, 25 आ जाएगा, पिर अभी 5 से यह जा सकता है, फिर से 5 से इसे करेंगे, तो आपका आ जाएगा 65 अब फिर यह 5 से जा सकता है तो यह आजाएगा 13 यह न आएगा तो हम लोग अब लिख सकते हैं हाँ पे कि 585 00 equal to में 2 का पावर 2 3 का पावर 2 5 का पावर 3 और इन्टू में 13 समझ गए चलता अब इसका लास्ट वाला देखते हैं तो क्या है आपका थर्ड नंबर में यहाँ पर देखिए थोड़ा बड़ा सा है 45470971 यह आपका 2 से नहीं जाएगा 3 से भी नहीं जाएगा 5 से भी नहीं जाएगा सीरे 7 से ले जाते हैं तो 7 से ले जाएं अचा मैं अब यह 7 से जा सकता है कि नहीं 7 से फिर से जाएगा 7 से ले जाएंगे तो आपका घाएगा 927979,927979 चलेखें? अब इसके बात देखो यह 11 से नहीं जाएगा 13 से चला जाएगा अब इससे 13 से डिवाइड करते हैं तो 13 से डिवाइड करोगे तो आप का जाएगा 71383 ठीक है चलिए अच्छा और फिर अब इसके बाद अगर मैं फिर से 13 से करो फिर 13 से चला जाएगा कितना बार में जाएगा 5491 ठीक है अच्छा अब 13 से जाएगा तो 17 से डिवाइड करें तो यह जा सकता है कितना बार में जाएगा 19 बार में जाएगा यहां से मिल ली सकते हैं कि 45470971 इकॉल टू में 7 का पावर 2 इंटू में 13 का पावर 2 इंटू में 17 का पावर 2 और इंटू में अपका 19 यह हमने इसका प्राइम फेक्टरिएशन कर दिया समझ गए? कोशन नमर 3 देखिए इसका पावर 2 दिये हैं यहां पर यह कह रहा है एक कंपोजिट नमर से चलिए के करके दिखना है 7 इंटू 11 इंटू में 13 प्लस 13 आप यहां से 13 कॉमन कर सकते हो तो 7 इंटू 11 और प्लस में 1 आ जाएगा तो 13 और यहां पर 77 और प्लस 1 यानि कि 13 इंटू में 78 आ रहा है तो इह इनका प्रोड़क्ट जो होगा जो भी आएगा वह एक कंपोजिट नमबर ही ना होगा क्योंकि देख रहे हैं इनका प्रोड़क्ट 13 से भी 78 से भी 2 से भी डिविजबल है तो यह क्या हो जाएगा therefore 7 11 13 प्लस 13 is a composite composite number यह आपका एक composite number है इसी से यहीं से मैं पता चल रहा है तो दूसरा है आपका 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 और प्लस में 5 तो आप यहां से 5 कॉमन करोगे 7 into 6 into 4 into 3 into 2 into 1 plus 1 ठीक है अब देखिए यहां से क्या हो जाएगा 5 और यहां पर दो का पिंटू करो 7 into 6 into में 4 into में 4 into में 3 into में 2 into में 1 तो इन सब को मंटिप्लाई करोगे तो 1008 आ जाएगा और प्लस में आपका है यहां 1 तो यहां पर 5 into में 1009 तो इनका प्रोड़क्ट जो एक प्राइमी एक ऐसा नंबर होगा जो other number से भी divisible हो जाएगा अपने आप 5 से भी divisible है 1009 से भी divisible होगा और जिनका प्रोड़क्ट जो एका इनका जो प्रोड़क्ट लेगा उटसे भी divisible होगा वन से भी divisible होगा ते composite number नहीं हो गया therefore 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 or plus 5 is a composite number composite number तो यही तो में दिखाना था, चली समझ गए question number 4 देखिए, करा चेक whether 6 का power n can be end with the 0 for any natural number यहाँ पर आप कोई natural number रखो, 6 का power 1 60 होगा, 6 का power 2 36 होगा, 6 का power 3 216 होगा, यह कभी भी 6 से हिंड कर है, क्या कभी 0 से हिंड कर सकता है, किसी भी natural number के लिए नहीं कर सकता है, तो हम लोग लिखेंगे no, no क्यों नहीं होगा यह भी हम लोग लिख देते हैं, तो हम लोग लिखेंगे कि if the number 6 का power n end with the digit 0, then the prime factorization of prime factors of 6 का power n must have must have 2 and 5. 6 के power n के factor में हमें क्या मिलना चाहिए? 2 और 5 जरूर मिलना चाहिए. अगर वह 6 का power n 0 से इन करता है, तो 6 का power n का जब factor करेंगे, तो उसमें 2 and 5 जरूर मिलना चाहिए. लेकिन 6 का power n का factor करेंगे, तो 2 into 3 का power n, इसमें हमेंसा 2 और 3 ही आएगा. आप देख लो, 2 और 3 ही आएगा हमेंसा. इसका आप prime factor करेंगे, तो हमेंसा क्या आएगा? 2 और 3 ही आएगा. तो इसमें आपका 5 तो नहीं है, बट, बट, 6 का power n या prime factor of 6 का power n, prime factors of 6 का power n is 2 and 3. हमेंसा इसके prime factor क्या हो रहा है? Prime factor 2 and 3 ही हो. So, so, there is no natural, there is no natural number, number n, n for which, for which 6 का power n ends with the digit, ends with the digit 0. ऐसा कोई natural number n नहीं है, जिसके लिए 6 का power n, 0 से end करेगा. Question number 5 देखे, explain why, यह जो दिया हुआ है, 3 into 5 into 7 plus 7 is a composite number. तो इसमें आप 7 common कर सकते हो, तो यह 3 into 5 plus 1 बचेगा, यहापे 7 और into में आपका 5 3 जा 15 और plus 1. तो आप देखो, 7 into 16 आएगा, तो इसका जो product आएगा, आपका composite number ही होगा, composite number ही होगा न, क्योंकि यह देख रहे है, 7 से divisible हो जाएगा, 16 से divisible हो जाएगा, 2 से divisible हो जाएगा, 8 से divisible हो जाएगा इनका product, तो हम लोग क्या सकते हैं, कि therefore, 3 into 5 into 7 plus 7 is a composite number. composite number, अपका composite number होगा, हमने प्रूब कर दियो, तो यहीं आपके question थे, इस साई में, मैंने सारे question आपको बता दिये, अब इस वीडियो को यहीं paint कर देते हैं, आपको हमारे 3 channel को subscribe करना होगा, पहला है, pathfinder classes छपरा, pathfinder classes छपरा, दूसरा है आपका भारती भवन, रवी कांत सर, और तीसरा channel है, रवी कांत सर के नाम से, तीनों channel को subscribe कर लेंगे, और इस से रिलेटर वीडियो के लिए, सीधे description में जाएंगे, और इस से रिलेटर नोट्स के लिए, Google पे जाकर search करेंगे, www.ravikant.sar.in और यहाँ पर जाकर, सभी classes के notes और उनके PDF को, download कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, Instagram और Facebook पे जाके, pathfinder classes छपरा को, like and follow करना नहीं भूलेंगे,